सरकारी कर्मिचारियों को लग सकता है बड़ा जटका बार बार बीमार होना पड़ा महेंगा 20-50 फॉर्मूले पारसक्त हुई है सरकार 20 साल के नौपरी की वी आरेस का विकल्ट तीन ट्रॉयल के बाद कोरोना वेक्सीन को मन्सूरी देने वाला पहला देश बना प्रचेन अमेरीकी फार्मा कंपनी फाईजर और जर्मन कंपनी बायू टिकनिक की जॉइंट कोरोना वेक्सीन को मिला अप्रूवल किसान अंदोलन मिसी ए और इनारसी का विरोध करने वाली है ताकतें जबलपूर में ग्रह मंद्री नरोतम मिश्रा का बड़ा बयान कहा अंदोलन को हाई ट्रेक करने की कोशिश प्रोटेम स्पीकर से मिला सकते समाज जुद्यापन सौपकर की इदगा हिल्स पहाडी का नाम बदलने की मांग स्पीकर ने सीम तक आविदन पहुच राने का दिया भरोसा और माध्यप्रदेश में नगरे निकाहे चुनाव की तैयारियां तेज राच्रो निर्वाचन आयोग ने जिलो को भेज़ा रिमाइंडर नमस्कार स्वागत आप सभी का डियनन में और मैं हूँ आपके साथ रित्व भिंडारी जहां मध़प्रदेश में होने वाले योगा कॉंग्रोस के चुनाव के तारी के खोश्रत हो चुके हैं चुनाव के लिए मधदान 10-11 और 12 दिसंबर को होगा योगा कॉंग्रोस के अधिक्षपत के लिए 12 प्रत्याशियों के बीच मुकाबला होगा उमीदवारों को चुनाव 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 आवंटित कर दिये गए हैं चुनावी मैदान में दो वधायकों के साथ ही तीन महिलाएं भी चुनाव मैदान में उतरी हैं जुसमें कई वरष्ट कॉंग्रोस नेताओं की बेटे भी शामिल हैं ब्रिचिन में तीन ट्राइल से गुजर शुके किसी कोरोना वैक्सीन को मन्सूरी देने वाला दुनिया का पहला तेश बन चुका है इसने अमेरिकी फार्मा कंपनी फाइजर और जर्मन कंपनी बायो एंटिक का जॉइन कोरोना वैक्सीन को बुधवार को अप्रूवल दे दिया उमीद है कि क्रिस्मस से काफी पहले यानी के अगले हफते से ही आथ लाख डोस के साथ प्रिटिन के लोगों को टीके लगने शुरू हो जाएंगे मैं प्रोटम स्पीकर रामिश्वर्श शर्मा से मिलने गुरुद्वारा प्रपन समीती और सिक्स समाच का प्रतिनिधी मंडल पहुँचा है जिसको लेकर रामिश्वर्श शर्मा ने कहा कि मैं बहुत सौभाग के शाली हूँ सिक्स समाच के वरिष्ट जनों ने मेरे कारले पहुँचकर मुझे अपना सने और आशिरवाद दिया समाच के नागरिक बंधों ने इदगा हिल्स का नाम परिवर्थन कर नानक टेकरी रखने की मांग की है उनकी इस मांग को मुखे मंद्री शिवराद सिंग चोहान तक पहुँचा कर नाम परिवर्थन के हर संभव प्रयास करूँगा सबका आगरे है कि उतको इदगा हिल्स का नाम परिवर्थन करके बापर गुरु नानक टेकरी नाम पुकारा जाए नाइक रिशी कानूनों के खिलाफ चार राजे पंजाब, हर्याना, राजस्थान और उत्तरप्रदीश के किसान पिष्टे पांच दिनों से दिल्ली की सीमाओं पर दटे हुए हैं वहीं किसानों के सांदोलन को अब मध्धप्रदीश का भी साथ मिलने जा रहा है ग्वालियर जिले के ग्रामीन शेत्रु के किसान अब दिल्ली कूच की तैयारी में है जोसके चलते ग्वालियर चंबल संभाग के किसान आंदोलन में शामल होने के लिए दिल्ली की ओर मार्च करेंगे जोरान डबरा भिंट मुरैना और ग्वालियर के किसान होंगे शामल ग्रह मंद्री डॉक्टर नरोता मिश्रा जबल पुर पहुँच रही जहां उन्हें कहा कि किसानों से बात श्रीट सफल होगी नरोता मिश्रा ने कहा कि कुछ तागती सांदोलन का अंतराश्ट्रे करने का प्रयास कर रही है लेकिन वो सफल नहीं होगे नए क्रिश्वी कानून पर सांसद और प्रदीश वद्धेक्षु वीडीश शर्मा का यहां बड़ा बयान सामने आ हैं उन्होंने कहा कि क्रिश्वी कानूनों को किसानों का हित है और कहा कि MSP जारी रहेगी और इसे किसानों को सुविधाएं भी मिलेंगे कुछ राश में देखता था कतित लोग हैं वो सरकार में अस्तरतालानी का काम कर रहे हैं अधिया जिने बहुत इस्पस्ट कहा है यह जो नीटी बनी है और सरकार ने जो निर्ण लिया है वो देश के किसानों की हित्में हैं किसानों की आए दोगुनी से लेकर हर किसान के लिए जो MSP की बाद जो लोग कर रहे हैं बहुत किलियर साब कहा है कि MSP रहेगी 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 और किसानों को हर प्रकार की सुपधाएं और मिलेंगी इससे ये कता कतित राजिनेतिक लोग है जो सरकार को जिस प्रकार से अस्थिरता लाने का जो प्रयास कर रहे हैं दुरभा की जिने के और किसान भी सुपधाएं प्रदीश अधिक्ष जम्मेदारों से भी मिले देशाम शिवराद सिंग चोहां दिली से भुपाल लोटे और फिर गोंदिया के लिए रवाना हो गया आज मुखे मंद्री भुपाल पहुँच रहे हैं इस बीश प्रदीश अधिक्ष वीडी श्रमा का मंद्री मंदल विस्तार को लेकर एक बड़ा बयान सामने है जिसमें उन्होंने कहा कि मंद्री मंदल विस्तार चल्थ होगा अब देखने वाली बात ये होगी कि मंद्री मंदल विस्तार में किन चहरों को यहां तावच्चों मिलती है आपको बता देगी राज्यों सबस्तांसर जोतरादित सिंधिया और सियम श्रवराद सिंग जोहान एक साथ दिलने पहुँच रहे थे अब सबकी निगाही मंद्र साथ दिसंबर को भुपाल पहुच रही है इसके बाद ही मंद्री मंदल विस्तार की संभावनाय जताई जा रही है सियम शिवराद सिंग चोहान आज्वे किसानों को बड़ी सौगाद देने जा रहे हैं जहां सियम किसान कल्यान योजना के तहट पाश लाग किसानों को सौ करोड की लाग अपतेंगे ये कारेगरम हितलाव वित्रण के तहट तीन दिसंबर को आयोज़त होगा श्रिफपुरी पुलिस की जकैत बैजु गूरजर से हुई मुठवेड के बाद आपरहंट चरवाही को जकैतों की चरंगुल से सकुषर चुड़ा लिया गया मुठवेड में एक जकैत भी पकड़ा आगया है आपको बता दे कि राजरस्थान के एक चरवाहे का जकैतों ने गोरा टोली के ज्रंगलों से अफरण कर लिया था और बदले में 10 लाग के फिरोती मांगी थी चरवाहम मुठ्री रिवारी राजस्थान के पाली से भेडों को मध़प्रदेश के ज्रंगलों में चराने के लिया आया था अब खबर राजनन गाहों से है रहा श्रास्थ के मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल के आई सिउ में ऑक्सिजन का रसाब होने से अफराता प्रीमट गए बतादी कि राज डेट बज़े ऑक्सिजन केस के रसाब से वार्ड में फरती नौ अती गंभीर मरीजों को ततकाल वार्ड से बाहर निकाला गया वहीं हॉस्पिटल पुलिस चौकी में तैना जवान आमित समुंद्रे ने सूझ भूच का परिच्रे दिया और वार्ड में रखे फायर सिलेंडर से वार्ड में लगने वाली आख पर काबू पाया जो सवच्छ से एक बड़ी घटना होने से टल गए पूरे घटना करम के दौरान एक गंभीर मरीज की लाज़ के दौरान भी मौत हो गई है वहीं मौत का कारण जाच का विशह बना हुआ है इसके साथ ये मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल अपने निर्मान के समय से ही किसी ना किसी मामली को लेकर विवादों में रहा बुलेटिन में फिलाल वक्त एक छोड़ी से ब्रेक का जल खास रूँके ब्रेक के बाद अब सभी का फिर से स्वागत है और रुक करते है अब श्रेडोल का जहां जल अस्पिताल में अब तक आट बच्चों की मौत के मामले में सभी डॉक्टर्स को क्लीन च्रेट कर दिया गया है अस्पिताल में अविवस्थाओं का आलम ये है कि इस अस्पिताल में बच्चों के लिए 20 बेड़ी है जबकि यहां 32 बच्चों को रखा गया है और पैरामेडिकल स्टाफ भी कमी भी है इसके बावजूद अस्पिताल जाच करने पहुंची सुभाज च्वंद्रिबोस मेडिकल कॉलेज जबलपुर के सीनियर डॉक्टरों की टीम ने जलास्पिताल के डॉक्टरों को क्लीन च्रेट देती है यानि कि अब सवाल यहां ये खड़ा हो जाता है कि विवस्थाएं बिगड़ी हैं तो इसका जिम्मिदार कौन और लापरवह कौन लगतार बढ़ रहे कोरोना संक्रमन के चलते प्रशासन सक्त मोड पर है जोसके च्रेलते कटारा, श्रेटर के तैसिलदार और राज़स की टीम ने केंडरा बैंक, एक्सेस बैंक और अन्य प्रतिष्ठानों पर जो मास्क नहीं लगाये हुए थे गाइडलाइन का पालन नहीं कर रहे थे, उनके खिलाफ जुर्मानी की कारवाई की और जुर्माना वसूल भी लिया इसके साथ ही लोगों को समझाया गया कि मास्क लगाना निवार रहे हैं, मास्क लगाकर ही घर से पहार निकले वहीं सिवनी जिले के बंडोल थाना श्ट्रेत रुमे का अनुखा मामला सामने आया जब एक ही समाज के दो प्रेमी यूगल ने अपने परिवार को छोड़ कर शादी का मन बना लिया था लेकिन इन प्रेमी यूगलों के परिवार वाले इनके खिलाफ खड़े थे और दोनों ही परिवार दुश्मनी पर उतारू होकर एक दूसरे के खिलाफ रिपोर्ट दर्जर करने को तयार हो गए लेकिन बंडोल थाना प्रभारी के सजुकता के चलते बाले के प्रेमी यूगल और उनके परिवार जनों को बुला कर आपसी रजामंदी से थाना परिसर में ही विभा कराया गया इसके साथ ही दोनों प्रेमी यूगलों की शादी के बाद दोनों ही परिवार जनों ने अशरवात देते हुए बंडोल थाना प्रभारी दिले पंच्रेश्वर का भी आफार व्यक्त किया मध्रप्रदेश रासन ने इन दिनों मिलावच खोरों के खिलाव सकती नजर बनाये हुए है जबलपूर में जिला प्रिशासन ने खादे पदारतों में मिलावच की सूचना पर बिलहरी इलाके में च्रिकी और नमकीन बनानी की फैक्टरी पर छाप अमार करवाई कर दूशरत खादे सामगरी जब्त की है इसके साथ ही दुकान संचालक पर FIR दर्च करती हुई फैक्टरी को सील कर दिया गया जिला प्रिशासन के फैक्टरी का लाइसेंस भी नरस्त कर दिया गया है बताया जा रहा है कि फैक्टरी में लंबे समय से दूशरत खादे सामगरी बनाई जा रही थी उसमें आज विनांग को 20 खाद्य पदारतों का मोके पर परिक्षन किया गया जिसमें दो जगह दो में कलर पुट आगया है तो उनको भी नोटिस जारी किया जा रहा है इसके एक अन्य प्रतिष्ठान नमकीन बनाने वाला प्रतिष्ठान है जहां पर 10-3 लगभग 1500 लिटर तेल जो की खराब क्वाल्टी का मिला है तो उसको भी विनाष्ठी करण किया गया है उसके लावा 50 किलो घटिया बेशन और 50 किलो आलू के चिप्स जिसमें निर्मान की कोई भी दिथी नहीं है इंदोर शासन लगतार इंटी भूमाफिया अभ्यान चुला रहा है जोसके तहद बड़ी कारवाई की गई है खचराना श्रेत्र के आटो चालक और पेंटर से बने गुंडा और अपरादी बबू छब्बू के अवैद निर्मान पर जलापर शासन ने सुबा तोड़फोर की कारवाई को अंज्राम दिया और दोनों गुंडों के मकानों को जमी दोस कर दिया गया हम लोग खचराना शाना श्रेत्र में हैं और इस इलाके में पहले भी चार गुंडों के खिलाफ कारवाई की गई थी थी थोड़ दिन पहले आज दो लोग चिन्हित हैं एक बब्बू शब्बू के नाम से यह दोनों फेमास हैं बब्बू का मकान तो लगभग तूट चुका है और उसमें फिरसीना काम चल ला है और यह चब्बू का मकान है इसको तोड़ने करवाई कर लिया है उसको मकान को उपने खाली करा लिया है करने के बाद कोपलेन लगा दी गगे है और वो तोड़ने करवाई चल लगी है मध़प्रदेश में गौशालाओं को दान करने वालों को आईकर से छूट मिलेगी लेकिन गौशाला रजस्टर होनी चाहिए क्योंकि अगर गौशाला रजस्टर नहीं है तो आपको दान की रकम पर इंकम टेक्स में छूट का फायदा नहीं मिल पाएगा पशुट्रिकित्सा विभाग समिली जानकारी में बताया गया कि गौर रक्षा और गौशन रक्षन को बढ़ावा देने के लिए मध़प्रदीश शासन पंजविकरत गौपालन और पशुधन समवर्धन बोट को दी जाने वाले दान राशी को आयुक्त आईकर विभाग शासन ने आईकर में छूलती है बुलेटिन में फिलाल इतना ही आप बने रहे हैं डिनन के साथ नमस्कार